Hello friend, welcome to study news. आज हम इस वीडियो में Periyar National Park के बारे में जानेंगे। ये park दक्षिणी भारत में सबसे लोकप्रिय राष्ट्रीय उद्यानों में से एक है। ये park विशेष रूप से हाथियों के लिए जाना जाता है। पेरियार park दुनिया में सबसे अधिक जैव विविध क्षेत्रों वाले पार्कों में से एक है। तो जानते हैं इस वीडियो में इस national park के बारे में। सो let us start. ये park बाघ संरक्षित क्षेत्र है और वर्ष उन्नीस में हाथी संरक्षण परियोजना के अंतर्गत भी लाया गया है। पेरियार राष्ट्रीय उद्यान दक्षिण भारत के Kerala राज्य में स्थित है। ये Kerala के पश्चिमी तटों के मैदानी इलाकों में स्थित है। ये इलायची हिल्स की एक पहाड़ी क्षेत्र के बीच में स्थित है। ये 1200 मीटर के ऊंचे पठार पर फैला हुआ है। अब जानते हैं Periyar National Park की स्थापना के बारे में। पेरियार राष्ट्रीय उद्यान दक्षिण भारत में वन्य जीव की विविधता का बड़ा गढ़ है। इसकी स्थापना 1950 में की गई थी, जबकि टाइगर रिजर्व सन 1978 में शुरू की गई थी। इस उद्यान के बीच में एक आकर्षित झील भी है, जो एक कृत्रिम झील है, जो सन अठारह सौ पंचानवे में पेरियार नदी पर बांध बनाकर बनाई गई थी। अब जानते हैं जैव विविधता के बारे में। इस उद्यान में कई आकर्षक वन्य जीवों को देखा जा सकता है, जैसे बाघ, हाथी, जंगली सुअर, हिरन, कुत्ते और भी कई प्रकार के। यहाँ पे पक्षी, जीवों और मछलियों की कई प्रजातियाँ निवास करती हैं और जैव विविधता में नीलगिरी, बंदर और लंगूर भी देखे जा सकते हैं। यहाँ पक्षियों की बात करें तो डार्ट्स, किंगफिशर, हार्नबिल मुख्य रूप से देखे जा सकते हैं। घूमने वाले सेनानियों को यहाँ दुर्लभ प्रकार के कीट पक्षी देखने को मिल जाते हैं और कभी-कभी कोबरा भी यहाँ देखने को मिल जाता है। इस उद्यान के वन्य जीवों को अच्छी तरह से देखने के लिए लोग नाव की सवारी करते हैं, जो सबसे अच्छा साधन माना जाता है। यहाँ सैलानियों को घूमने के लिए बोटिंग की अच्छी व्यवस्था भी है, जिससे हाथी, हिरन, कई प्रकार के पक्षी और जानवर झील के किनारे देखे जा सकते हैं, जो काफ़ी आकर्षण का केंद्र है। तो ये थी Periyar National Park से जुड़ी कुछ प्रमुख बातें। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो please like, subscribe and comment.